हेलो एवरीवन, जैसा कि पिछले वीडियो में मैंने आपको UP Police constable 2023 के ऑनलाइन फॉर्म में जो है प्राइमरी स्टेज के लिए रजिस्ट्रेशन करने का बताया था, तो जिसकी OTP नहीं आ रही थी अब सभी की OTP आने लगी। तो आइए हम आपको बताते हैं कि OTP आने के बाद आपको फॉर्म को कैसे फिल करना है। OTP आने के बाद आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे तो आपका दूसरा ऑप्शन मिलेगा OTP ऑथेंटिक, उस पर क्लिक करके आप उसमें अपना पंजीकरण संख्या, जन्मतिथि और OTP जो आई है उसे केयरफुली भरकर फिर कैप्चर डाल के हम एक्टिवेट करेंगे। आप जैसे ही एक्टिवेट पर क्लिक करेंगे तो आपको एक पॉपअप मैसेज आएगा जिसमें दिखाएगा कि आप रजि-, आपका रजिस्ट्रेशन जो है वो एक्टिवेटेड हो गया है। तो इसके बाद हम फिर से एक नए पेज पे चले जाएंगे जिस पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, जन्मतिथि और कैप्चर डाल के लॉगिन करना है। तो आइए हम आपको आगे लेके चलते हैं। आप जैसे ही लॉगिन करेंगे आपको यह पेमेंट के लिए ऑप्शन आ जाएगा जिसमें आपको चार सौ रुपये फ़ीस पे करनी है, जो आप अपने यूपीआई और नेट बैंकिंग के माध्यम से बिल्कुल सरल तरीके से कर सकते हैं। तो आइए हम आपको इसे यूपीआई के माध्यम से पेमेंट करके दिखाते हैं। अगर आप यूपीआई से पेमेंट करना चाहते हैं तो आप नीचे यूपीआई फ़ोनपे वाले पर क्लिक करेंगे। इसमें आपको इंटर यूपीआई आईडी या यूपीआई आर क्यू कोड के तहत आप अपना पेमेंट कर सकते हैं। मैं क्यूआर कोड को ओपन करता हूं जो कि दो मिनट पैंतालीस सेकंड के लिए ओपन होता है। आप इसे बहुत ही केयरफुली पेमेंट करें एवं इस ट्रांजैक्शन को कंप्लीट होने के बाद यह ऑटोमेटिकली नए पेज पे खुल जाएगा। जैसा कि पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद आपको फिर से लॉगिन करना पड़ेगा जिसमें आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, डीओबी और कैप्चा डाल के लॉगिन करेंगे। पेमेंट के बाद आपको अपना photograph, signature, high school, intermediate और आपका जाति प्रमाण पत्र और आपका निवास प्रमाण पत्र भी साथ में लगेगा, जो कि हंड्रेड के बी के अंदर फ़ोटो साइज में या पीडीएफ दोनों में ले सकता है। वैसे आप फ़ोटो साइज जेपीजी और जेपीईजी फाइल में रखें और हंड्रेड के बी के अंदर ही रखें। जो कि आपका फ़ोटोग्राफ है वो बीस से पचास के बी के बीच में होना चाहिए और सिग्ने और सिग्नेचर जो है वो पाँच के बी से बीस के बी के बीच में होना चाहिए। आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स जब अपलोड कर देंगे तो इसके बाद फाइनल सबमिट एंड नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका फॉर्म जो है वो कंप्लीट हो जाएगा, जिसे आप प्रिंट कर सकते हैं। जहां साइड में आप देख सकते हैं प्रिंट एप्लीकेशन है, वहां से आप फॉर्म को प्रिंट कर सकते हैं और यह आप और यह आपका फॉर्म जो है वो कंप्लीट हो चुका है, जिसे आप प्रिंट एप्लीकेशन करके आप अपना प्रिंट आउट निकाल के देख सकते हैं और इसकी एक कॉपी अपने पास सुरक्षित रख लीजिए जो कि आगे काम आएगी। उम्मीद है कि यह वीडियो पसंद आया होगा और यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। धन्यवाद।